नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह आपके अपने चैनल Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा आठवीं विषय हिंदी, हिंदी विषय में बच्चों आज हमारी दूसरी इकाई शुरू हो रही है। दूसरी इकाई का पहला पाठ है धरती का आँगन महके। ये कविता है बच्चों और इसके कवि हैं Dr.Prakash Dikshit. तो सबसे पहले हम परिचय देख लेते हैं। परिचय: जन्म उन्नीस सौ उनतीस, इटावा, उत्तर प्रदेश। मृत्यु दो हज़ार बारह। परिचय: आजीवन अध्यापक रहे डॉक्टर दीक्षित जी अर्चना, मणिप्रभा, ज्ञानार्जन आदि पत्रिकाओं के संपादक रहे। अमर उजाला समाचार पत्र में पत्रकारिता भी की। आपकी रचनाएं विविध पत्र पत्रिकाओं की शोभा बढ़ाती रहीं। प्रमुख कृतियां अर्चनांजलि, मंगलपथ, दोहावली, राष्ट्रीय स्वर कविता संग्रह आदि। पद्य संबंधी प्रस्तुत नई कविता में कविवर डॉक्टर दीक्षित जी ने कर्म, ज्ञान एवं विज्ञान की महत्ता स्थापित की है। आपका कहना है कि हम ज्ञान विज्ञान के बल पर भले ही आसमान को नाप ले, परंतु विना विनाशक सशस्त्र से मानवता को बचाना भी आवश्यक है। यह तभी संभव होगा जब समाज में सदाचार स्नेह बढ़ेगा। बच्चों, हमने परिचय देख लिया है, अब हम कविता का वाचन करेंगे। धरती का आँगन महके कर्म ज्ञान विज्ञान से, ऐसी सरिता करो प्रवाहित खिले खेत सब धान से। अभिलाषाएं नित मुस्काएं आशाओं की छाव में, पैरों की गति बांधी हुई हो विश्वासों की राह में। शिल्प कला कुमुदों की माला वक्ष स्थल का हार हो, फूल फलों से हरी भरी इस धरती का सिंगार हो। चंद्रलोक या मंगल ग्रह पर चढ़े किसी भी यान से, किंतु ना हो संबंध विनाशक अस्त्रों का इंसान से। सांस सांस जीवन पट बुनकर प्राणों का तन ढकती, सदाचार की शुभ साल का मन सुंदरता आंकती। प्रतिभा का पैमाना मेघा की ऊंचाई नापता, मानवता का मीटर बन मन की गहराई मापता।
आत्मा को आवृत कर दे स्नेह प्रभा परिधान से, करे अर्चना हम सब मिलकर वसुधा के जय गान से, वसुधा के जय गान से। बच्चों, हमने कविता पढ़ ली है। थोड़ा मुझे सर्दी हुई है इसलिए शायद मेरी आवाज़ इतनी अच्छी ना आई हो। चलो अब हम अर्थ देखेंगे, ठीक है। धरती का आँगन महके कर्म ज्ञान विज्ञान से, ऐसी सरिता करो प्रवाहित खिले खेत सब धान से। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं कि संपूर्ण पृथ्वी का आँगन विज्ञान से महके, अर्थात विज्ञान से होने वाली प्रगति का लाभ पूरी धरा को मिले, पूरी धरती को मिले। नदियों की धारा इस प्रकार मोड़ दो कि हर खेत अनाज की भरपूर फसल उत्पन्न कर सके। अगली पंक्ति देखो। अभिलाषाएँ नित मुस्काएँ आशाओं की छाओ में, पैरों की गति बंधी हुई हो विश्वासों की राह में। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं, मनुष्य जो आशा करे, जो भी उसकी अभिलाषाएँ हो, वे सभी पूर्ण हो। कवि कह रहे हैं कि मनुष्य जो भी आशा करे, जो भी उसकी इच्छा हो, जो भी उसकी अभिलाषा हो, वे सभी पूर्ण हो, वो सभी पूरी हो, परंतु मनुष्य सदा विश्वसनीय बना रहे। अगली पंक्ति में देखते हैं बच्चों। शिल्प कला कुमुदों की माला, वक्ष स्थल का हार हो, फूल फलों से हरी भरी इस धरती का सिंगार हो। शिल्प कला कुमुदों की माला, वक्ष स्थल का हार हो, फूल फलों से हरी भरी इस धरती का सिंगार हो। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं, सभी प्रकार की शिल्प कलाओं को हम अपनाएँ और उसका समुचित विकास हो। कवि कह रहे हैं कि जितनी भी प्रकार की शिल्प कला है, हम सभी शिल्प कलाओं को अपनाएँ और उसका समुचित विकास हो। साथ ही साथ भूमि फलों फूलों से हरी भरी हो जाए और ये जो धरती है ये सज जाए। कवि कहते हैं कि शिल्प कलाओं को हम अपनाएँ, जितनी भी शिल्प कला है उन सबको हम अपनाएँ और उनका अच्छे से समुचित विकास भी हो। लेकिन साथ ही साथ ये जो हमारी भूमि है ये फूले फूलों और फलों से हरी भरी और सजी सज जाए और हमारे ये जो धरती है ये एकदम सुंदर हो जाए, फूल फलों से सज जाए। आगे देखो, चंद्रलोक या मंगल ग्रह पर चढ़े किसी भी यान से, किंतु ना हो संबंध विनाशक अस्त्रों का इंसान से। कवि कहते हैं कि विज्ञान की निरंतर प्रगति होती रहे, विज्ञान हमेशा प्रगति करते रहे, अपनी प्रगति करते हुए वो आगे बढ़ते रहे, लेकिन मनुष्य अपने बनाए गए किसी भी अंतरिक्ष यान से चंद्र ग्रहण और मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक पहुंचे, परंतु इंसान विज्ञान का प्रयोग विध्वंसकारी शस्त्रों के निर्माण के लिए ना करे। जो शस्त्र बनाए उससे किसी इंसान का कोई भी नुकसान ना हो। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं कि विज्ञान हमेशा प्रगति करते रहे, हमेशा आगे आगे बढ़ते रहे, नए नए खोज करते रहे, लेकिन इंसान विज्ञान का प्रयोग करके किसी भी इंसान को कुछ भी नुकसान ना पहुंचाए। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं। सास सास जीवन पट बुनकर प्राणों का तन ढकती, सदाचार की शुभ्र सलाका मन सुंदरता अक्ति। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं कि प्रत्येक मनुष्य का जीवन मानवीय गुणों जैसे सदाचार, पवित्रता आदि से परिपूर्ण हो, नैतिक गुण भी हो, हमारी सुंदरता के परिचय होते हैं। जो हमारे नैतिक गुण होते हैं वो ही हमारी सुंदरता के परिचय होते हैं, परिचय कराते हैं। प्रतिभा का पैमाना मेघा की ऊंचाई नापता, मानवता का मीटर बन मन की गहराई मापता। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं कि जो हमारी प्रतिभा, हमारी मेघा अर्थात बुद्धि और हमारा मानवीय व्यवहार हमारे चरित्र की परिचायक है। कवि कह रहे हैं कि हमारी जो प्रतिभा है, हमारी मेघा है अर्थात बुद्धि और हमारा जो मानवीय व्यवहार है वो ही हमारे चरित्र की परिचायक है, हमारे चरित्र का परिचय देता है। आत्मा को आवृत कर दे स्नेह प्रभा परिधान से, करे अर्चना हम सब मिलकर वसुधा के जयगान से। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं सबके प्रति हमारा व्यवहार स्नेहपूर्ण हो, हमारी आत्मा स्नेह रूपी परिधान से सजी हो, हम सब मिलकर इस रत्न प्रवासिनी वसुधा के गान गाए, उसकी अर्चना करे, उसका जयगान करे। तो बच्चों यहाँ पर हमारी ये कविता समाप्त होती है। अब इसके हम स्वाध्याय करेंगे। ठीक है, चलो हम स्वाध्याय करते हैं। शब्द वाटिका, शलाका सलाई, आंकना अंदाजा लगाना, मूल्य बताना, पैमाना नापतौल मापदंड, मेधा बुद्धि, आवृत, ढका, लौटाया हुआ। वसुधा, धरती, अवनी, धरा। सूचना के अनुसार कृति करो। हमें सूचना के अनुसार कृति करना है। पहला, प्रवाह तालिका पूर्ण करो। कवि की अपेक्षाएं, कवि की क्या अपेक्षाएं हैं? पहला, पूरी धरती का आँगन ज्ञान विज्ञान की सुगंध से महके। पहली अपेक्षा ये है, पूरी धरती का आँगन ज्ञान विज्ञान की सुगंध से महके। दूसरा, शिल्प कला खूब विकसित हो। तीसरा, पृथ्वी फलों फूलों से भरी हरी भरी हो। पृथ्वी फलों फूलों से हरी भरी हो। सभी खेतों तक नदियों का जल पहुंचे ताकि वहां धान की भरपूर फसल हो। ठीक है, कवि की ये अपेक्षाएं हैं, ये मैंने यहाँ पर लिख दिया है, आप भी देख लीजिए। दूसरा, कृति पूर्ण करो। धरती का आँगन इनसे महके। धरती का आँगन किससे महकेगा? कर्म ज्ञान से और विज्ञान से। कर्म ज्ञान से, इधर विज्ञान से। अगला, धरती का श्रृंगार इनसे होगा। किससे होगा धरती का श्रृंगार? फलों से, फूलों से। ठीक है बच्चों, आपको समझ में आ रहा है ना? ये मैंने किसी का किताब लिया है, उस बच्चे ने लिखा है, तो इसलिए मैं पढ़ के भी बता दे रही हूँ। फलों से, फूलों से। आगे देखो, उत्तर लिखो। प्रश्न तीसरा, उत्तर लिखो। मेधा की ऊंचाई नापेगा, इसका उत्तर आएगा प्रतिभा का पैमाना। यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक किया, इसे कट कर दो। यहाँ पे देखो बच्चों, पहले का उत्तर है प्रतिभा का पैमाना। दूसरा, हम सब मिलकर करें जयगान से वसुधा की अर्चना। ठीक है, ये पहले का उत्तर है, ये दूसरे का। प्रश्न चौथा, कृति करो। मानव अंतरिक्ष यान से यहाँ पहुंचा है। कहाँ पहुंचा है मानव? चंद्रलोक और मंगल ग्रह। चंद्रो मंगल ग्रह, ये दोनों यहाँ पर लिखने हैं। ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं। भाषा बिंदु। निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो तथा उनका वाक्य में प्रयोग करो। यहाँ पे कुछ समानार्थी समानार्थी शब्द दिए गए हैं, हमें उनका अर्थ बताना है और वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे शरीर, मनुष्य, पृथ्वी, छाती, पथ, है ना। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ।
शरीर, शरीर का तन, वाक्य में प्रयोग। हमें मातृभूमि के लिए तन मन धन न्यौछावर करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। दूसरा मनुष्य, मनुष्य का अर्थ मानव। वाक्य मानव ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है। तीसरा पृथ्वी, पृथ्वी का धरती। वाक्य में धरती हमें धन्य धान देती है। चौथा छाती, सीना। वाक्य कर्मवीर धरती का सीना चीरकर खनिज निकालते हैं। पांचवा पथ, मार्ग। वाक्य दृढ़ निश्चयी का मार्ग कोई भी बाधा नहीं रोक सकती। ठीक है बच्चों, चलो आगे देखते हैं। आ पाठों में आए सभी प्रकार के सर्वनाम ढूंढकर उनका अपने वाक्यों में प्रयोग करो। पाठ में जितने सर्वनाम आए हैं उसे ढूंढकर हमें अपने वाक्य में प्रयोग करना है। ठीक है, मैं आपको बताती हूँ। उत्तर, मैं मैं कल महाबलेश्वर जाऊंगा। दूसरा, वह वह मेरा घनिष्ठ मित्र है।
तीसरा, तुम तुम परीक्षा की तैयारी करने कल हमारे घर आ रहे हो ना?
चौथा, वे जिन्हें कल सम्मानित किया गया वे मेरे पिताजी हैं। पांचवा, उन्हें मैं अभी आ रही हूँ, उन्हें आराम से बिठाओ। छठा, मैंने मैंने एक कविता लिखी है। सातवां, आपको आपको अध्यक्ष पद के लिए आमंत्रित किया जाता है। ठीक है बच्चों, अब आगे देखो। उपयोगिता लेखन। छाते की आत्मकथा विषय पर निबंध लिखो। छाते की आत्मकथा, इस विषय पर आपको निबंध लिखना है। तो चलो एक निबंध मैं आपको बताती हूँ। मैं एक छाता हूँ। आज मैं आपको अपनी कथा सुनाना चाहता हूँ। मेरा जन्म दिल्ली के एक कारखाने में हुआ था। कई कारीगरों ने बड़ी मेहनत से मुझे बनाया था। जब मैं बनकर तैयार हुआ, मेरा रंग रूप देखने लायक था। मेरे साथ मेरे बहुत से साथी भी थे। कुछ रंग बिरंगे थे और कुछ केवल एक रंग के। हम सबको लाकर एक दुकान में कांच की अलमारी में सजा दिया गया। कुछ दिन बाद वहीं बैठे बैठे मैंने बड़ी तेज गड़गड़ाहट सुनी। घने बादल घिर आए, चारों ओर अंधेरा छा गया। उसी समय एक लड़की दुकान में आई। दुकानदार ने उसके कहने पर मुझे और कई साथियों को खोलकर दिखाया।
उसे मेरा रंग पसंद आया और उसने मुझे खरीद लिया। लड़की मुझे लेकर बाहर आई थी, आई थी कि आसमान से पानी की बूंदें बरसने लगी। उसने मुझे खोलकर अपने सिर पर तान लिया। बारिश अभी भी हो रही थी पर वह नहीं भीग रही थी। लड़की बहुत खुश थी। उसे खुश देखकर मुझे भी अच्छा लग रहा था क्योंकि मैं उसी खुशी मैं उसे खुशी दे सका था। लड़की मेरी बहुत देखभाल करती है, सदा अपने साथ अपने बैग में रखती है, जहाँ भी जाती है मुझे साथ लेकर जाती है। मैं अपनी स्थिति से एकदम संतुष्ट हूँ। जिस काम के लिए मुझे बनाया गया था मैं उसे पूरी पूरा जो कर रहा हूँ। तो बच्चों, ये हो गई छाते की आत्मकथा पर निबंध। ठीक है, आगे मैंने समझा। आपने इस पाठ से क्या समझा वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो क्या समझा इस पाठ से? इस पाठ से हमने ये समझा है कि हमें समाज में स्नेह, सदाचार और मानवता का वातावरण समाज के विकास के लिए बहुत आवश्यक है, है ना बच्चों? आगे देखो, स्वयं अध्ययन। प्राचीन भारतीय शिल्पकला संबंधी सचित्र जानकारी संकलित करो, विशेष कलाकृतियों की सूची बनाओ। तो बच्चों गूगल पे जाके सर्च करिए और ये स्वयं अध्ययन है तो ये आपको करना है। ठीक है बच्चों, तो हमारी आज की पाठशाला यहीं समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। Thank you for watching. Bye bye.